किसान सम्मान निधि की केवाईसी एक बार फिर से खुल गई है। ई केवाईसी अब आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको वेबसाइट पर जाना है, उसके बाद Ekyc न्यू जो फिर से ओपन हो गया है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से आप वहाँ पर अपना आधार नंबर पंच करेंगे। आप अपना आधार नंबर, मैं एक आधार नंबर यहाँ पर जो है डाल रहा हूँ। आधार नंबर को आप जब उसमें बारह अंकों का आधार नंबर डाल देते हैं, उसके बाद सर्च का ऑप्शन देता है। सर्च के ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं, स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं तो आपसे कहा जाता है कि आधार में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर हमें यहाँ पर डालना है। आधार के रजिस्टर्ड जब मोबाइल नंबर जब हम यहाँ पर डाल देते हैं तो उसके बाद चूँकि मेरा मोबाइल नंबर जो मैंने डाला है वो ऑलरेडी यहाँ पर जो है हो चुका है वेरीफाई, इसलिए वो दिखा रहा है। लेकिन आप जब करेंगे तो वहाँ पर आपको मोबाइल नंबर के बाद get O T P, mobile O T P का ऑप्शन आएगा। जब आप मोबाइल ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो एक ओ टी पी आपके उस मोबाइल नंबर पे जाएगा जो आधार में लिंक है आपका, और उस मोबाइल नंबर पे जो ओ टी पी जाएगा यहाँ पर उस ओ टी पी को वापस आकर के आपको पंच करना है। और जब आप वो ओ टी पी यहाँ पर पंच कर देंगे, जैसे ही वो ओ टी पी आप यहाँ पर डाल देंगे, उसके बाद आपकी ई के वाई सी हो जाएगी और 15 मई के दिन आपके खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की ग्यारहवीं किस्त आ जाएगी। अगर आप 31 मई से पहले ई के वाई सी नहीं करते हैं तो आप ग्यारहवीं किस्त आपको नहीं मिल पाएगी। इसलिए आज ही ये लाइन फिर से खुल गई है और आज ही आप ई के वाई सी अपने घर बैठे करें और किसान सम्मान निधि की ग्यारहवीं किस्त प्राप्त करें।